नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। आशा करती हूँ आप सभी लोग अपने एग्ज़ाम बहुत अच्छे से दे करके आ रहे होंगे और बहुत अच्छे मार्क्स आप अपने सभी सब्जेक्ट्स में अचीव करेंगे। Painting का पेपर भी मंडे को है, जिसे आप बहुत अच्छा दे करके आएंगे। इसके साथ ही साथ मैं आपको एक बार बता दूं कि आपका Painting का जो पेपर है वो पंद्रह नंबर का आने वाला है और सिर्फ एक घंटा उसमें आपको दिया जाएगा। तो बेटा पेपर को पढ़ने में, समझने में बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगाना है। पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आपका पेपर छूट जाए। तो क्योंकि मैंने सभी टॉपिक्स पर वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की हुई हैं, आपका एग्ज़ाम पैटर्न भी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है, लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप उसको एक बार देख करके ज़रूर जाएं। और बेटा इस वीडियो में अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे बंगाल चित्र शैली का परिचय। बंगाल चित्र शैली एक महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस पे एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इसके अंदर जो आपकी बुक में लगभग दो से तीन चैप्टर में बंगाल शैली का जिक्र है, तो उसको हम यहाँ पर देखेंगे, उसके चित्रों का अध्ययन करेंगे, उसके चित्रकारों के बारे में जानेंगे, चित्रों के बारे में जानेंगे, तकनीक के बारे में जानेंगे, उद्भव विकास कैसे हुआ वो सब जानेंगे और बंगाल चित्र शैली पर कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं वो सब भी हम यहाँ पर देखेंगे सॉल्यूशन के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले बेटा, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो बेटा सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। शुरू करते हैं बेटा हमारी वीडियो को।
फर्स्ट टर्म में हमने पढ़ा था लघु चित्रों के बारे में, जो संबंधित थे राजस्थान, पहाड़ी, मुगल और दक्षिणी कला शैली से। लघु चित्र शैली की परंपरा को ही आगे जब बंगाल में ले जाया गया और शुरू किया गया तो उसको नाम दिया गया बंगाल चित्र शैली। लेकिन बाकी की लघु चित्रों में और बंगाल चित्र शैली में बने चित्रों में क्या अंतर था कि वो परंपरा से हट कर के बनाए गए थे, आधुनिक काल की कला के अंतर्गत बनाए गए थे। जब राज, राजपूत में रजवाड़ों का विघटन होना शुरू हो गया, मुगल शासक भी पराजित हो गए और उसके बाद जब अंग्रेज लोग या ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे को रूल करने लगी इंडिया में, उस वक्त उन्होंने एक शैली को जन्म दिया जिसका नाम था कंपनी शैली। और कंपनी शैली पर चित्र जो हैं आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन उस कंपनी शैली के विरोध में ही भारतीय कलाकारों ने जिस चित्र शैली को शुरू किया, जिससे कि भारतीय चित्रकला का जो विदेशों में आ, मतलब एक तरह से अपमान हो रहा था, उसको बचाने के लिए या भारतीय कला की मौलिकता को दोबारा से शुरू करने के लिए कलाकारों ने जिस कला शैली को शुरू किया उसको बोल देते हैं बंगाल चित्र शैली।
आप हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं और बाकी सब्जेक्ट्स में भी पढ़ते हैं, आपने औद्योगिक क्रांति या आधुनिक क्रांति या आधुनिक दौर या फिर मॉडर्न चीज़ों के बारे में पढ़ा है, उस दौर के बारे में जाना है। तो अगर हम चित्रकला के मॉडर्न दौर की बात करें या आधुनिक कला की बात करें तो हम इस चीज़ को शुरू करते हैं बंगाल चित्र शैली से। बंगाल चित्र शैली की शुरुआत करी थी अवनींद्रनाथ टैगोर ने। इनका नाम आपने शायद ना सुना हो, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। रविंद्रनाथ टैगोर वही जिन्होंने राष्ट्रगान लिखा है, जनगण मन, जो हम सभी लोग जानते हैं। उन्हीं के बड़े भाई के बेटे थे अवनींद्रनाथ टैगोर, और अवनींद्रनाथ टैगोर के एक बड़े भाई भी थे जिनका नाम था गगेंद्रनाथ टैगोर। ये दोनों ही चित्रकार थे, लेकिन भारतीय कला या बंगाल शैली का जन्मदाता जाना जाता है अवनींद्रनाथ टैगोर को, और इनको ही आधुनिक कला का पिता भी कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं की कला से और इन्हीं के प्रयासों से भारतीय कला का आधुनिक दौर शुरू हुआ था। ये हमने जाना कि बंगाल चित्रशैली कैसे आई, कब आई, तो उसके बारे में 20वीं शताब्दी का जो समय है वो माना जाता है कि बंगाल शैली का प्रादुर्भाव 20वीं शताब्दी से हुआ, क्योंकि 1861 ईस्वी में अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। जोड़ासांको नामक एक जगह है जहां पर उनका जन्म हुआ था। उनके जन्म के बाद जब वो थोड़े से युवा हुए और कला की दृष्टि में उन्होंने अपनी रुचि दिखाई और वो ईवी हेवेल से मिले और ईवी हेवेल की प्रेरणा से जब उन्होंने कला विद्यालय कलकत्ता में पहला कला विद्यालय जब उन्होंने खोला, तो कलकत्ता से पहले मद्रास में भी खुल चुका था, लेकिन कलकत्ता में जब पहला कला विद्यालय अवनींद्रनाथ टैगोर ने खोला तो उसको उन्होंने बंगाल शैली नाम दिया। बंगाल शैली की विशेषता क्या थी? दोस्तों, मैं अभी बुक में जो लिखा है उसको पढ़ाने से पहले मैं बस थोड़ा सा क्या रहता है कि हम उस टॉपिक पे पहुंच जाएं जो हम जानना चाह रहे हैं। जब हमको वो क्लियर हो जाता है उसके बाद हमको जो बुक्स में दिया होता है हम उसको पढ़ लेते हैं। और जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा बुक यूज़ भी नहीं करती हूँ पढ़ाते वक्त, तो आ, ये बुक आपको ऐसे दिख भी रहा होगा तो इसको आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको समझाऊंगी कि बंगाल कला शैली या बंगाल चित्र शैली क्या है। तो ईवी हिवेल और अवनींद्रनाथ के प्रयासों से आ, बंगाल चित्र शैली की शुरुआत हुई, कलकत्ता में हुई और शांति निकेतन नामक भवन में हुई। शांति निकेतन एक वो भवन था जिसके अंदर वो सभी निवास करते थे, टैगोर भवन जिसको पहले बोला जाता था, और फिर उसके बाद उसी के अंदर कला विद्यालय की स्थापना हो गई। इसी समय को आधुनिक काल भी कहा जाता है, बंगाल चित्रशैली भी कहा जाता है और पुनर्जागरण काल भी कहा जाता है। किसका पुनर्जागरण? भारतीय कला का पुनर्जागरण। तो इसके बारे में थोड़ा सा अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि बंगाल चित्रशैली की उत्पत्ति और विकास में क्या दे रखा है हमें। तो उत्पत्ति बीसवीं शताब्दी में हुई थी, राष्ट्रवादी आंदोलनों के चलते हुई थी। एक बुलंद आवाज में पश्चिमी यथार्थवाद को की प्राणहीन कला शैली का अंधाधुनकरण करने से अपने आप को अलग करने लगे कौन? भारतीय कलाकार। जब उसके बाद इस कला की शुरुआत हुई और इसमें कुछ लोग थे जिन्होंने अवनींद्रनाथ टैगोर का साथ दिया, वो थे नंदलाल बोस, क्षितिजनाथ मजूमदार और क्या नाम, शैलेंद्रनाथ डे, रामकिंकर बैज, डीपी राय चौधरी। ये प्रमुख बंगाल शैली के कलाकार थे, जिनमें से कुछ मूर्तिकार थे और कुछ चित्रकार थे। लेकिन यहाँ पर कुछ नाम आपको दिए गए हैं, जैसे कि राजा रवि वर्मा, मैं थोड़ा सा पॉइंट कर देती हूँ। कुछ नाम आपको दिए गए हैं, जैसे कि राजा रवि वर्मा, अवनींद्रनाथ के बारे में मैंने बता दिया। गगेंद्रनाथ अवनींद्रनाथ के बड़े भाई थे और रविंद्रनाथ इनके चाचा होते थे। नंदलाल बोस जो कि अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे और यामिनी राय। इनमें से सिर्फ और सिर्फ अवनींद्रनाथ टैगोर और नंदलाल बोस, ये जो दो आर्टिस्ट हैं, सिर्फ इनको हम बंगाल शैली का कलाकार बोलते हैं। बाकी राजा रवि वर्मा, गगेंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर और यामिनी राय ये बंगाल शैली के कलाकार नहीं थे, लेकिन ये विरोधी थे किसके? पश्चिमी सभ्यता का जो हम कॉपी कर रहे थे, अनुकरण कर रहे थे, या फिर कंपनी शैली में जो चित्र बन रहे थे और जिससे हानि हो रही थी हमारी मौलिक कला को, तो उसके विरोध में ये सभी कलाकार खड़े हुए थे अपने अलग-अलग प्रयासों से। तो अवनींद्रनाथ का प्रयास इस क्षेत्र में था, बंगाल चित्र शैली की स्थापना। बंगाल चित्र शैली में हमने क्या किया, क्या हुआ था असल में कि आ, कंपनी शैली आई। जो चित्रकार थे पहले उन चित्रकारों को संरक्षण था राजाओं का, राजा उनको अपने दरबार में रखते थे, राजपूत हों चाहे मुगल हों चाहे पहाड़ी सम्राट हों, तो वो उनको पे करते थे और चित्रकार पेंटिंग्स बनाते थे।
जैसा कि राजा लोग बनवाते थे, चाहे ग्रंथ चित्रांकन करा रहे हैं, चाहे स्वतंत्र Painting बनवा रहे हैं। लेकिन उनका जब एक तरह से ये राजा वाली परंपरा चली गई तो चित्रकार बेघर हो गए, अभी वो क्या करेंगे? तो उस वक्त क्या हुआ कि कंपनी शैली में चित्र बनने लगे और अंग्रेज अधिकारी उनसे चित्र बनवाने लगे, कैसे कि हम तुम्हें इतने रुपए देंगे और तुम्हें ये Painting बनानी है। तो चित्रकार अपना जीवन यापन के लिए या परिवार को पालने के लिए क्या किया कि जैसा वो लोग चित्र बनाते थे वैसा वो लोग बना के देते थे, जिसके लिए कलर और शीट उनको ईस्ट इंडिया प्रोवाइड करती थी या वो व्यक्ति प्रोवाइड करता था जो उनसे वैसे चित्र बनवाते थे। इसी तरह से तो उनके टॉपिक क्या होते थे चित्र बनवाने के, कि जिससे कि वो भारतीय दशा को दिखा सकें अपने कंट्री में। तो उन्होंने सपेरा बनवाया, बंदर मचा नचाता हुआ मदारी बनवाया, किसी परिवार में अगर झगड़ा हो रहा है तो उस कलह को दिखाया, बाजार के दृश्य दिखाए, हमारे यहाँ के जो लोग थे उनके रहन सहन, दैनिक जीवन से संबंधित चित्रों को उन्होंने बनाया और फिर उसको ले जा कर के अपनी कंट्री में दिखाया, जिससे कि हमारी जो आर्ट थी उसका एक तरह से मतलब बुरा दौर ये देखा जा सकता है कंपनी शैली में, भारतीय कला का बुरा दौर। और उससे उबरने के लिए बंगाल शैली की शुरुआत हुई और बंगाल शैली में लेकर के आए क्या, जो हमारी समृद्ध कला परंपरा थी। क्या थी हमारी समृद्ध कला परंपरा? जो अजंता में चित्र बने, जो राजस्थानी में चित्र बने, जो मुगल शैली में चित्र बने, और इसके अलावा जो हमारे प्रतीकात्मक सौंदर्यात्मक चित्रण होते थे, उस परंपराओं को, वहाँ की लयात्मक रेखाओं को, वहाँ के भावों को उठा करके बंगाल शैली में चित्रकार लेकर आए और उन्होंने उन्हीं रेखाओं पर और उन्हीं रंगों के आधार पर चित्रांकन करना शुरू किया, बशर्ते जो उनके विषय थे चित्रांकन के वो बदल गए। अब बंगाल शैली में हमारे विषय क्या हो गए? बंगाल शैली में हमारे विषय हो गए चित्रकार के अपने मन मर्जी पर, यानी कि चित्रकार ने जो चित्र बनाए उसके विषय तो अपने थे, लेकिन उसकी जो रेखाएं थी, उसकी जो कला शैली थी, उसकी जो परंपराएं थी, वो वही थी जो हमारी अजंता, एलोरा, बाघ या फिर राजस्थानी और मुगल कला में देखने मिलती हैं। ये चीज़ आपको पता चली। अब इसके बाद आ जाते हैं कि बंगाल शैली की जो स्पेशल क्वालिटी है या जो देन है वो क्या है। तो दोस्तों है जापान की वॉश तकनीक। तो इसको सीखा था अवनींद्रनाथ टैगोर ने। किससे सीखा था?
दो जापानी कलाकार, जिसमें कि एक का नाम हिसिदा और एक का नाम मैं अभी भूल रही हूँ, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी। तो हिसिदा और याकोवान या याकोवान ताई ताइकवान करके कुछ इसी तरह से कुछ जापानी दो आर्टिस्ट हैं जिनसे उन्होंने वॉश तकनीक सीखी थी। और उस वॉश तकनीक को सीखने के बाद फिर उन्होंने सिखाई अपने शांति निकेतन कला विद्यालय में अपने शिष्यों को वो तकनीक दी। अब वो तकनीक क्या है, वॉश तकनीक क्या है, तो इसके लिए वॉश तकनीक क्या है, तो इसके अंदर सबसे पहले हम एक हैंडमेड शीट लेते हैं, उसके अंदर ड्राइंग करते हैं। ड्राइंग करने के बाद फिर हम किसी एक कलर को उठाते हैं और उस Painting में उस कलर की जहाँ जहाँ पर नीड होती है हम उस कलर को प्लेस कर देते हैं, भर देते हैं। उसके बाद हमें उस शीट को, जब वो कलर सूख जाता है तो उस शीट को हम पानी में डुबा देते हैं और उसको भिगा देते हैं, कलर को छुटा लेते हैं। तो जितनी नीड कागज़ को होती है वो उस कलर को अपने अंदर ले लेता है। उस शीट को फिर हम सुखाते हैं और सुखाने के बाद फिर उसमें दूसरा कलर लगाते हैं। इस तरह से हम उसको दोबारा धोते हैं, फिर सुखाते हैं, फिर लगाते हैं। इस तरह की प्रक्रिया हम बार-बार दोहराते हैं। कब तक? जब तक कि हमारा पूरे शीट पे जो जो कलर हमें देना है नहीं दे देते। उसके बाद पूरा शीट को कलर लगाने के बाद जब लास्ट बार धोने के बाद सुखाया जाता है तो जब वो थोड़ा हल्का गीली रहती है तो उसके ऊपर पतले कलर की एक कोट मारी जाती है, जिसको वॉश कहते हैं कि हम वार्निश कर रहे हैं या वॉश कर रहे हैं। तो पतले रंग की एक वार्निश उस पर दी जाती है और उसके बाद जो हमने ड्राइंग की होती है उस ड्राइंग को पतली बारीक लयदार रेखाओं से निकालते हैं। ये कहलाती है जापानी वॉश तकनीक। और इस तकनीक को सबसे पहले भारत में लेकर आए थे अवनींद्रनाथ टैगोर, जो उन्होंने दो जापानी कलाकारों से सीखी थी और बाद में उन्होंने इस तकनीक को अपने शिष्यों को भी दिया। इससे क्या होता था कि वो ऐसे लगते थे, रहस्यमय एक वातावरण उस चित्र में हो जाता था, स्वप्नलोक जैसे चित्र नजर आने लगते थे और धुंध या कोहरा छा रहा है ऐसा दिखने लगता था। अगर संभव हुआ तो मैं आपको दिखाती हूँ, अगर इन Paintings में से कोई वॉश है तो। ठीक है दोस्तों, अभी इन चारों में से कोई भी वॉश Painting नहीं है, लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जो भी बंगाल शैली की दिखाऊंगी उसके अंदर आपको वॉश Painting ज़रूर दिखाऊंगी कि वॉश Painting कैसी होती हैं। तो रंग कौन से यूज़ होते हैं? वाटर कलर ही यूज़ होते हैं रंग भी, बस उनको प्रयोग करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है।
इस चैप्टर में हमने सीखा बंगाल चित्र शैली क्या है, बंगाल चित्र शैली के विषय क्या है, बंगाल चित्र शैली की प्रमुख विशेषता क्या है, बंगाल चित्र शैली के प्रमुख कलाकार कौन-कौन से हैं और बंगाल चित्र शैली पर कौन सी कला का प्रभाव हमको देखने मिलता है। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, बंगाल शैली आधुनिक कला है, कला का आधुनिकीकरण जो है वो बंगाल शैली से शुरू हुआ। बंगाल शैली के प्रमुख कलाकार यहाँ पर आपको दिए गए हैं, जिसमें नंदलाल बोस, असित कुमार हल्दर, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी, साधना चरण उकील, शैलेंद्रनाथ डे, मुकुल डे, सुरेंद्र गांगुली, रविशंकर रावल और ए आर चुगताई, के वेंकटप्पा, ये इस शैली के प्रमुख कलाकार हैं। इस कला पर प्रभाव है अजंता एलोरा का, राजस्थानी मुगल का। इस शैली के विषय है जो भी कलाकार के अपने मनपसंद विषय रहे वो, और लेकिन उनकी जो शैली थी वो प्रभावित थी अजंता और मुगल से। बाग शैली, बंगाल शैली को जो लेकर के आए अस्तित्व, जिसने बंगाल शैली का शुरू किया वो थे अवनींद्रनाथ टैगोर, और उनको प्रेरणा दी थी ई वी हवेल ने, जो कि इससे पहले आ, मद्रास कला विद्यालय में प्रोफेसर थे। इसके अलावा अवनींद्रनाथ टैगोर ने एक चित्र जो था, जो बनाया था बंगाल शैली में, जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है भारत माता, बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था।
बात करते हैं बंगाल शैली में बने चित्रों के बारे में। तो इसके अंदर पहला चित्र जो हमको हमारे सिलेबस में दिया हुआ है वो है यात्रा का अंत। दोस्तों, यात्रा का अंत चित्र यहाँ पर हम एक बार देख लेते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ। इसके अंदर एक ऊंट को चित्रित दिखाया है चित्रकार ने, जो कि लगभग बिल्कुल थका हुआ है, मरणासन अवस्था में है, मरने वाली दशा में है, थकान से इसका बहुत बुरा हाल हो चुका है। ये आगे के घुटनों, मतलब आगे के जो दो पैर हैं उसके घुटनों के बल लगभग जमीन पर निढाल होकर पड़ा हुआ है और इसकी कमर पर बहुत सारा बोझ, जो कि हम कह सकते हैं जिम्मेदारियों का बोझ, लदा हुआ है। बैकग्राउंड जो है वो हल्के नारंगी, मतलब गहरे नारंगी और लाल रंग से दिखाया है और जो नीचे का हिस्सा है, जमीन का हिस्सा है, वो थोड़ी पथरीली ब्राउन कलर की जमीन यहाँ पर दिखाई हुई है। दोस्तों, इस चित्र के चित्रकार का नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर। हाँ जी, वही अवनींद्रनाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली की स्थापना करी और वही अवनींद्रनाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली में वॉश पद्धति की शुरुआत करी। और ये जो चित्र आप देख रहे हो ये वॉश पद्धति में ही बना हुआ है। बात कर लेते हैं इस चित्र की डिटेलिंग की।
तो दोस्तों, चित्र का नाम है यात्रा का अंत। चित्रकार हैं अवनींद्रनाथ टैगोर और ये बना हुआ है कागज पर जल रंग से और इसका समय होगा 1937 ईस्वी। क्योंकि बंगाल शैली आधुनिक काल की शैली थी, इसलिए इसका जो काल गिना जाएगा वो आधुनिक काल गिना जाएगा। और क्योंकि ये वॉश तकनीक में बना हुआ है, इसलिए इसकी तकनीक होगी टेम्परा प्लस वॉश। मैं यहाँ पर आपको टेम्परा और वॉश के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगी। टेम्परा और वॉश क्या होता है? वॉश तो हम इससे पहले पढ़ ही चुके हैं, ठीक है। आवश्यकता अनुसार शीट को बार-बार पानी में भिगाना और फिर उसको सुखा करके दोबारा से रंग लगाना और फिर हल्के रंग की वार्निश कर देना लास्ट में, जिससे धुंधला सा वातावरण तैयार हो जाए चित्र में। टेम्परा इससे पहले हमने पढ़ी है फर्स्ट टर्म में, जब हम रंगों के अंदर सफ़ेद और गहरा भूरा रंग मिला देते हैं, कलर को अपारदर्शी बना देते हैं। वॉश और टेम्परा तकनीक का एक साथ प्रयोग बहुत कम चित्रों में किया जाता है। तो जब हम किसी भी वॉश तकनीक के चित्र में सफ़ेद या काले रंग का मिश्रण करके चित्र में कलर करते हैं तो वो तकनीक कहलाती है टेम्परा और वॉश। वॉश चित्रण तकनीक में हम काले और सफ़ेद रंग का प्रयोग नहीं करते हैं और अगर हमने वॉश चित्रण में काले और सफ़ेद रंग का प्रयोग किया है तो वो हमारा हो जाता है टेम्परा और वॉश। आशा करती हूँ आपको ये समझ आया होगा। और ये चित्र वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। इस चित्र के बारे में हम जान लेते हैं तो 1937 में अवनींद्रनाथ टैगोर ने इस चित्र का निर्माण किया। वॉश और टेम्परा तकनीक से इस चित्र को बनाया और इन दोनों ही तकनीक में जल रंगों की आवश्यकता होती है तो जल रंग प्रयोग में लाए। और बंगाल पत्रिका प्रवास में प्रकाशित होने के बाद कला की इस महान कृति को पहली बार पहचान मिली। इसका मतलब क्या है कि अवनींद्रनाथ टैगोर जी का ये वाला चित्र बंगाल पत्रिका, जिसका नाम प्रवास था, उसके अंदर प्रकाशित किया गया था। इस चित्र में ऊंट को पीले और भूरे रंग से दिखाया गया है। उसकी पीठ पर भारी भरकम सामान लदा हुआ है, ऐसा दिखाया गया है और उस सामान का रंग नीला, काला, भूरा और पीला है।
इसके अतिरिक्त ऊंट को रस्सियों से बंधा हुआ दिखाया गया है। ऊंट की दशा भूखा प्यासा थका हुआ है। कष्टों से उसकी आंखें आधी खुली हैं और आधी बंद हैं। शरीर निढाल पड़ा है। इसी कारण इस चित्र को नाम दिया गया है यात्रा का अंत। ऊंट की पीठ पर लदा भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण व जुल्मों का प्रतीक यहाँ पर दिखाया गया है।
इसके बाद भी जानवर अपने मालिक के प्रति वफादार बने रहना चाहता है, इसलिए पूरी हिम्मत व साहस के साथ वो फिर से उठने का प्रयास करता है। ऐसी छवि चित्रकार ने इस चित्र में ऊंट की चित्रित की है। इसके अतिरिक्त ऊंट जहां पर गिरा हुआ है उसके नीचे पत्थरों को नीले और गहरे भूरे रंग की आभा प्रदान की गई है। पृष्ठभूमि में लाल, पीले व भूरे रंग का उचित संयोजन के साथ चित्रण किया गया है, जो कि रेगिस्तान में सूर्यास्त को दिखाता है। तो दोस्तों, ये था इस चित्र का विवरण। इसके साथ ही जान लेते हैं कि अवनींद्रनाथ टैगोर कौन थे। अवनींद्रनाथ टैगोर एक बहुत ही बड़े धनाढ्य और धन संपन्न परिवार में इन्होंने जन्म लिया। इनके पिता गुणेंद्रनाथ थे और इनके चाचा जी रविंद्रनाथ टैगोर थे। हाँ जी, वही रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने जनगण मन की रचना की है और जिनको भारत में सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया उनकी पुस्तक गीतांजलि पर, और उन्हीं के भतीजे हुए अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म 1871 7 अगस्त में हुआ और कहाँ हुआ? जोड़ासाकू, कलकत्ता में। इसके अतिरिक्त जिस तरह से इसके इनके परिवार में सभी लोग कला प्रेमी थे, इसी तरह अवनींद्रनाथ टैगोर भी बड़े कला प्रेमी हुए और कला के प्रति समर्पित हुए। उस समय, जिस समय भारतीय कला परंपरा और ब्रिटिश दुष्प्रचारकों के कारण बिल्कुल ही तुच्छ श्रेणी में आ गई थी या इसका पतन हो चुका था, उस समय अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारतीय कला को एक नई दिशा प्रदान की बंगाल शैली के रूप में, जिसको हम आधुनिक भारतीय चित्रकला के रूप में भी जानते हैं। अवनींद्रनाथ ने अपने चित्रों में प्राकृतिक दृश्य, लोक पर्व, इतिहास, जनजीवन, कृष्ण लीला, सभी चित्र, पुराण और अनेक कथाओं को टेम्परा और वॉश तकनीक में, जो कि जापानी तकनीक कहलाती है, उसमें चित्रित किया। इनके द्वारा बनाए गए कुछ प्रमुख चित्र हैं भारत माता, गणेश जननी, बुद्ध का जन्म, बुद्ध और सुजाता, तिष्य रक्षिता, ताजमहल, शाहजहां की मृत्यु और जीवन संध्या। दोस्तों, जीवन संध्या चित्र यात्रा का अंत चित्र का ही दूसरा नाम है और यात्रा का अंत चित्र वही जिसका विवेचन अभी हम कर रहे हैं।
कहा तो यह भी जाता है कि रविंद्रनाथ जो कि इनके चाचा हुआ करते थे, जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनकी याद में अवनींद्रनाथ टैगोर ने इस चित्र को बनाया और ये उनके जीवन का अंतिम चित्र कहा जाता है, क्योंकि इसके बाद उन्होंने अपने ब्रश का त्याग कर दिया था। इसी चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, बात करते हैं दूसरे चित्र की। चित्र का नाम है शिव तथा सती। तो दोस्तों, शिव विषयों पर चित्र जिस बंगाल शैली के आर्टिस्ट ने बनाए उनका नाम था नंदलाल बोस। तो कहीं पर भी कंफ्यूज होने की बात नहीं है। अगर शिव या शिव की पत्नी उमा या पार्वती पर संबंधित कोई चित्र अगर पूछा जाए किसका है तो वो होगा नंदलाल बसु या नंदलाल बोस का। देख लेते हैं एक बार इस चित्र को। तो दोस्तों, ये चित्र भी वॉश पद्धति में ही बना हुआ है। इसके अंदर दो आकृतियों को दिखाया गया है, एक पुरुष और एक महिला। पुरुष आकृति को शिव के रूप में और महिला आकृति को सती के रूप में चित्रित किया गया है। पुरुष आकृति के पीछे प्रकाश पुंज दिखाया गया है और माथे पर चंदन सफेद टीका चित्रित किया गया है। गले में सर्प की माला है, बालों का जूड़ा है और लंबे बाल दिखाए गए हैं। पुरुष का शरीर अर्धनग्न है और स्त्री जो कि सती के रूप में यहाँ पर चित्रित की गई हैं, उनको भगवान शिव ने अपने गोद में लिटाया हुआ है। सती का शरीर निढाल पड़ा हुआ है, जैसा कि मृत्यु के बाद होता है। शरीर में जीवन की कोई किरण चित्रकार ने चित्रित नहीं की है। सती के चित्र को चित्रकार ने साड़ी में दिखाया है और जो उसने आभूषण पहने हुए हैं वो भी एक दिशा में गिरते हुए प्रतीत होते हैं। तो दोस्तों, आप देख लेते हैं इस चित्र की बारीकियों को। तो चित्रकार का नाम है नंदलाल बोस और ये भी क्योंकि बंगाल शैली का चित्र है इसलिए आधुनिक काल का ही माना जाएगा। कागज पर बना है और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इस चित्र को बनाया गया था। सेपिया रंग, सेपिया रंग से आप यहाँ पर परेशान ना हो। सेपिया रंग यहाँ पर जल रंगों को ही कहा गया है और ये जल रंग से बना हुआ है। इस चित्र का आकार तिरालीस बाय छप्पन सेंटीमीटर है और वर्तमान में ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो आप राष्ट्रीय संग्रहालय न्यू दिल्ली जा सकते हैं। दोस्तों, एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी कि चित्र की जो लंबाई होती है वो ज़्यादा होती है और जो चौड़ाई होती है कम होती है। तो लंबाई यहाँ पर छप्पन होगी और चौड़ाई यहाँ पर तिरालीस होगी।
विवरण में आ जाते हैं। तो नंदलाल बोस ने भगवान शिव तथा उनकी पत्नी सती, जिनको पार्वती भी कहा जाता है, उनसे संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया है। और ये घटना वही है जिसके अंदर जब सती अपने पिता दक्ष के यज्ञ में जाती हैं बिना अनुमति के और उसके बाद वहाँ पर अपने पति का अपमान होते देखती हैं, तो उस अपमान को सहन ना कर पाने के कारण माता सती अपने शरीर का त्याग कर देती हैं और उसी घटना को यहाँ पर नंदलाल बोस ने दिखाया है। कागज पर पीले, भूरे, बैंगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं का प्रयोग इस चित्र में किया गया है। चित्र के पृष्ठ भाग में भूरे व पीले रंगों की हल्की व गहरी आभाओं का प्रयोग चित्रकार ने किया है। इसके अतिरिक्त भगवान शिव व सती को प्रमुखता से इस चित्रकार ने दिखाया है और भगवान शिव की जो मुद्रा है वो उदास उदास मुद्रा में या चेहरे का भाव कह लो कि चेहरे पर जो भाव है वो उदासीनता का भाव है। शिव को बैठी हुई मुद्रा में दिखाया गया है और सती के मुरझाए चेहरे को असहाय भाव से निहारते हुए अपनी दोनों बाहों से सती के शरीर को सहारा देते हुए भगवान शिव यहाँ पर चित्रित किए गए हैं। सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई हैं। गले, कानों, बाजू व कलाई में आभूषण व हल्के रंग की साड़ी उन्होंने बांधी हुई है। शिव के सर के पीछे हल्के पीले रंग का आभा मंडल दिखाया गया है। उनका मस्तक जो है वो उजला, जैसा कि मैंने कहा, सफ़ेद रंग से दिखाया गया है और उनके बाल बंधे हुए हैं किंतु दोनों कंधों के पास फैले हुए हैं, जैसा कि हम शिव की विभिन्न प्रतिमाओं में देखते हैं। शिव के गले में हार है, सांप है और उनका धड़ यानी कि शरीर थोड़ा भारीपन लिए हुए है। चित्र का अग्रभाग बैंगनी है, वे व सफ़ेद रंगों के मिश्रण के द्वारा अस्पष्ट यानी कि वही जो कि विशेषता है वॉश चित्रण पद्धति की, हल्का धुंधलापन लिए हुए है। तो दोस्तों ये था विवरण शिव और सती चित्र का। अब हम बात कर लेते हैं नंदलाल बोस के बारे में। तो नंदलाल बोस, इनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ तिरासी को मुंगेर खड़गपुर में हुआ था। कलकत्ता के कला विद्यालय में अध्ययन करते समय इनका परिचय विद्यालय के उप प्राचार्य यानी कि वाइस प्रिंसिपल अवनींद्रनाथ टैगोर जी से हुआ, जहां पर इन्होंने बंगाल चित्र शैली के बारे में सीखा और उस पर आगे काम किया। अवनींद्रनाथ के सहयोग से इन्होंने अंग्रेज भित्ति चित्रकार यानी कि अंग्रेजी भित्ति चित्रकार यानी कि लेडी हरिंगम के दल में शामिल होकर या उनकी अध्यक्षता में भी हम कह सकते हैं अजंता और बाघ चित्रों की अनुकृति की। दोस्तों, अजंता और बाघ आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, ये गुफा चित्र हैं और प्रतिकृति होता है किसी चित्र को देखकर उसकी नकल तैयार करना। तो इस तरह का काम भी नंदलाल बोस ने किया है लेडी हरिंगम के नेतृत्व में। इस तरह इनको भारतीय कला की उत्कृष्ट कलाकृतियों के संपर्क में आने का अवसर मिला। यहीं से इनकी कलात्मक शैली में व्यापक परिपक्वता व परिवर्तन आए। इनके प्रमुख चित्रों की अगर हम बात करें तो वो होंगे सती, विषपान करते हुए शिव, पार्थसारथी, बुद्ध की वापसी, स्वर्ण कलश, शिवलोक, सुजाता, उमा, वीणावादिनी, अर्धनारीश्वर, वृक्षारोपण, शिव सती, माँ और बच्चा। इनका एक चित्र है यहाँ पर डांडी मार्च, जो कि इनका लीनोकट चित्र है। लीनोकट दोस्तों छापा चित्रकला की एक विधा होती है, यानी कि ये चित्र ना होकर के एक छापा चित्र है जो कि लीनोकट से तैयार किया गया है। लीनो रबड़ की मोटी शीट को कहा जाता है। नंदलाल बोस 1920 में कलकत्ता भवन के प्राचार्य नियुक्त हुए थे। कई विश्वविद्यालयों ने इन्हें विशेष उपाधियों से सम्मानित किया तथा 1961 में भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित भी किया था। कला की दृष्टि में तीन बहुत बड़े अवार्ड्स माने जाते हैं। सबसे पहले पद्म श्री, फिर पद्म भूषण और तीसरा पद्म विभूषण। तो इनको सबसे पहले पद्म भूषण दिया गया भारत सरकार के द्वारा। दोस्तों, बात कर लेते हैं अपने तीसरे चित्र की, जो कि आपकी स्क्रीन पर है। बहुत ज़्यादा सुंदर चित्र है ये और इस चित्र का नाम है राधिका, जिसको हम धूमिल राधिका भी बोलते हैं। इस चित्र के चित्रकार हैं अब्दुल रहमान चगतई। इस चित्र को बारीकी से एक बार हम जरूर देखेंगे तो वही वॉश पद्धति में बना हुआ चित्र है। एकदम से घना कोहरा या फिर धूमिल वातावरण, रहस्यमयी वातावरण चित्र में उत्पन्न किया गया है। चेहरा, महिला का चेहरा नीचे की तरफ झुका हुआ है अपने उल्टे हाथ पर और अध खुली बड़ी आंखें, एक चश्म चेहरा, एक चश्म चेहरा दोस्तों होता है जिसके अंदर सिर्फ एक आंख को दिखाया जाता है।
चित्र में सिर्फ एक आंख नजर आ रही है, इट मीन्स ये एक चश्म चेहरा है। मोटे पतले पलटदार होठ हैं, पैनी नाक है, कानों में गले में आभूषण हैं, हाथों में चूड़ियां हैं और इन्होंने पीले रंग की धोती यानी कि साड़ी पहनी हुई है, नारंगी लाल रंग का ब्लाउज इन्होंने पहना है। बहुत ही ज़्यादा कोमल तरीके से रेखाएं, कोमल रेखाएं, लयदार रेखाओं से एक नारी शरीर को यहाँ पर चित्रित किया गया है। देख लेते हैं दोस्तों चित्र की डिटेलिंग। तो मोहम्मद अब्दुल रहमान चुगताई का ये चित्र है और इन्होंने इसे कागज़ पर जल रंग से बनाया है। 1940 ईस्वी में उन्होंने इस चित्र को बनाया है। आधुनिक काल का चित्र ये कहलाएगा। टेम्परा वॉश तकनीक का ये चित्र है और राष्ट्रीय संग्रहालय में सुरक्षित है। दोस्तों, कुछ हमको करने की जरूरत ही नहीं है किस बारे में कि कौन सा चित्र कहाँ रखा हुआ है। आपकी बुक में लगभग जितने भी चित्र दिए हुए हैं वो सभी के सभी राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं, सिवाय एक चित्र के जिसका नाम है समुद्र का मान मर्दन करते श्री राम। इस चित्र को हम आगे पढ़ेंगे। अब बात कर लेते हैं इस चित्र की डिटेलिंग की। तो दोस्तों, अब्दुल रहमान चुगताई ने इस चित्र को जल रंग की टेम्परा और वॉश विधि से 1940 ईस्वी में बनाया। इसमें उन्होंने राधिका के मन के भावों को दिखाया है कलात्मक ढंग से। प्रेमवश आधी खुली आंखें, झुकी हुई गर्दन, पीठ तक फैले हुए बाल, गले से सटी मोतियों की दो लड़ियों वाली माला या फिर हार, उसमें नीचे की ओर लटका हुआ विशेष अलंकरण, लाल पारदर्शी चोली से झांकते हुए उनका वक्ष स्थल और इसके अतिरिक्त धागे से बंधा एक सुंदर अलंकरण, दोनों हाथों में चूड़ियां आभूषण पहने हुए दाहिना हाथ नीचे की ओर लटका हुआ है, लेकिन कोमलता के साथ कमल पुष्प को संभाल रखा है। उस पर श्री कृष्ण की उपस्थिति दर्शाती मधुमक्खी तथा दूसरे हाथ के पुष्प को मुख से लगाकर कोमलता का एहसास करते हुए यहाँ पर धूमिल राधिका को चित्रित किया गया है, जिन्होंने कमर के नीचे हल्के बैंगनी रंग से पारदर्शी लहंगे को आगे की ओर दूर तक फैला रखा है। पीले रंग की चुनरी जो कि पीठ व लहंगे से बहुत हद तक ढकी हुई है, उसमें गहरे भूरे व लाल रंग की बारीक रेखाओं से उसकी किनारी, जिसको हम बॉर्डर कहते हैं, बनाया हुआ है।
आकृति के आधे हिस्से पर पास रखे हुए दिए का प्रकाश एक विशेष चमक से दिखाया हुआ है। वस्त्रों की सिलवटें उसी रंग को गहरा करके दिखा दी गई हैं। अलंकृत दिए को जलते हुए प्रकाशित होते हुए दिखाया गया है। उसके प्रकाश से प्रकाशित भाग को चमक के साथ लाल पीले रंगों के उचित संयोजन से दिखाया गया है तथा दूरवर्ती भागों को काले, लाल व पीले रंग की मिश्रित आभाओं से रंगा गया है। चुगताई ने इस चित्र को बहुत खूबसूरती से, रंगों की सौम्यता से व रेखाओं की लयमता, लयात्मकता से चित्रित किया है। दोस्तों, ये था इस चित्र का विवेचन। अब हम देख लेते हैं कि अब्दुल रहमान चुगताई कौन थे। तो इनका जीवन समय था अठारह सौ सत्तानवे से लेकर 1975 ईस्वी। दोस्तों, इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर में हुआ था। इनके पूर्वजों ने ताजमहल, लाल किला, जामा मस्जिद जैसी विश्व प्रसिद्ध मुगल कालीन इमारतों की रूपरेखा तैयार करने में महत्वपूर्ण निभाई थी। यानी कि इनके पूर्वज भी अव्वल दर्जे पर कलाकार रह चुके थे। तो अब्दुल रहमान ने अपनी इच्छा शक्ति के बल पर विश्व स्तरीय चित्रकारी के गुण सीखे थे, यानी कि इन्होंने किसी स्कूल से कला को नहीं सीखा। यूरोप की चित्रशैली इनको बेजान लगी, इसलिए इन्होंने वापस भारत लौटकर उकील बंधुओं से, जो कि शारदा चरण उकील थे और ये थे किसके शिष्य, अवनींद्रनाथ टैगोर के, उनसे उन्होंने जापानी वॉश तकनीक को सीखा। इन्होंने इसी वॉश तकनीक से चित्र में रुमानियत, रुमानियत होती है एक तरह से खासियत या फिर धूमिल वातावरण, रहस्यमयी वातावरण जिसको हम बोलेंगे, विकसित करने की कोशिश की। इनके चित्रों की विषय वस्तु एक और हिंदू मिथक पर आधारित थी, तो दूसरी ओर मिर्जा गालिब, इकबाल व उमर खयाम के काव्यों पर भी आधारित थी। अपने चित्रों की प्रदर्शनी चुगताई ने लंदन में, पेरिस में, बर्लिन में, फिलाडेल्फिया में आयोजित की। इसलिए इन्हें विश्व प्रसिद्ध कलाकारों से मिलने का अवसर मिलता रहा, जिससे इनकी चित्रकला और अधिक परिपक्व हो गई। देश का विभाजन होने के बाद ये लाहौर में जाकर बस गए।
दोस्तों, ये थे हमारे अब्दुल रहमान चुगताई। हमारा लास्ट चित्र है मेघदूत। मेघदूत चित्र को हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दो महिला और पुरुष आकृति को आसमान में बादलों पर सैर करते हुए दिखाया गया है। नीले रंग का सुछंद आसमान, उड़ते हुए सफ़ेद पंछी और बादलों का रथ एक तरह से यहाँ पे बनाया है चित्रकार ने। जो पुरुष आकृति है वो आगे बैठी हुई है और महिला आकृति पीछे से पुरुष आकृति को पकड़ के बैठी है, जैसे कि आजकल महिलाएं बाइक पर बैठती हैं। यहाँ पर ये जो बादल हैं एक तरह से बाइक बने हुए हैं। इन दोनों के बाल घुंघराले हैं, कानों में कुंडल और बहुत सारे आभूषण इन्होंने पहने हुए हैं। दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हमें सवा आँख, सवा आँख का मतलब मतलब वन बाय फोर जो हो गया ना, वन और वन बाय फोर, सवा आँख दिख रही है, तो it means ये सवा चश्म चेहरे यहाँ पर चित्रकार ने बनाए हुए हैं। देख लेते हैं इसकी डिटेलिंग एक बार नीचे। तो मेघदूत और चित्रकार का नाम है राम गोपाल विजयवर्गीय। कागज पर जल रंग से बना है, 1940 में बना है, आधुनिक काल का चित्र है, टेम्परा और वॉश पद्धति में बना है और ये भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। तो 1940 ईस्वी में राम गोपाल विजयवर्गीय द्वारा चित्रित मेघदूत श्रृंखला का है। तो दोस्तों ये एक श्रृंखला पर चित्र बने हुए हैं। श्रृंखला क्या होती है दोस्तों? मतलब जो एक ही विषय पर कई चित्र बनाए जाते हैं उसको हम श्रृंखला बोल देते हैं। तो इस चित्र को रंगों के बेहतरीन संयोजन के साथ कलात्मकता ढंग से चित्रित किया गया है। नीले आकाश में विशेष लयात्मकता के साथ उड़ते हुए सफेद कपासी बादलों पर सवार प्रेमातुर यक्ष व यक्षिणी को वास्तविक रंग संयोजन से दिखाया गया है। यक्ष के घुंघराले बाल हैं, कानों में मोतियों के कुंडल हैं, गले में मोतियों का हार है, बेहतरीन शारीरिक संरचना है, मुख पर मुस्कान है, हाथों व उंगलियों में कोमलता का एहसास है, दाहिने हाथ में कमल पुष्प को पकड़े हुए हैं, हरे रंग की आभाओं से युक्त वस्त्र इन्होंने पहने हैं, बारीक रेखाओं से लय दिखाने का प्रयास यहाँ पर चित्रकार ने किया है। यक्षिणी को यक्ष के पीछे उसकी पीठ से सटकर बैठे हुए दिखाया गया है। उसका दाहिना हाथ यक्ष के वक्ष पर इस तरह से रखे हुए दिखाया गया है मानो दो प्रेमी आलिंगन बद्ध हो। यक्षिणी के बाल सफेद फूलों वाले जूड़ों से बंधे हुए दिखाए गए हैं।
मोतियों का हार उसके गले की सुंदरता को बढ़ा रहा है। गुलाबी रंग के वस्त्र से उसने अपने वक्ष स्थल को ढका हुआ है। कमर के पीछे पीला आभायुक्त वस्त्र पहना हुआ है, जिस पर कि चित्रकार ने सिलवटों को दिखाया है। पैरों में पायल तथा हाथों में बाजूबंद के साथ साथ आंखों में प्रेम व होठों पर प्रसन्नता का भाव दिखाई पड़ता है। आकाश का रंग ऊपर से नीला तथा नीचे बादलों के पास हल्का होता जाता है। चार सफेद पक्षियों को अग्रभाग में उड़ते हुए दिखाया गया है। वॉश एवं टेम्परा तकनीक से बने बंगाल शैली के इस चित्र में कोमलता के भाव के साथ साथ मनमोहक व मनभावन रंगों का बेहतरीन संयोजन है। तो दोस्तों, इसी के साथ एक बार बात कर लेते हैं चित्रकार राम गोपाल विजयवर्गीय के बारे में। तो राम गोपाल विजयवर्गीय का जन्म 1905 में सवाई माधोपुर जिले में एक छोटे से गांव करौली में हुआ था। इसके अतिरिक्त जो इनके पिता थे भंवरलाल, उनकी रुचि को ध्यान में रखते हुए उन्होंने राम गोपाल विजयवर्गीय को Maharaja school of arts and craft में अध्ययन के लिए भेज दिया। और ये स्कूल कहाँ है? जयपुर में। यहाँ पर इनको गुरु मिले शैलेंद्रनाथ डे, और ये भी बंगाल शैली के कलाकार थे। अपने कला को शांत करने के लिए या अपने इंटरेस्ट में डूबे रहने के कारण ये दिन रात चित्र रचना करते रहते थे। और संयोग से कलकत्ता से प्रकाशित होने वाली अंग्रेजी पत्रिका मॉडर्न रिव्यू के संपादक रामानंद चटर्जी ने इनके द्वारा बनाए गए चित्र, जिसमें तीन नारियां सिर पर घड़ा लिए हुए थीं, को प्रकाशित कर दिया और इसी से इनको पहचान मिली। इसके बाद इन्होंने अपने बनाए चित्रों को विभिन्न पत्रिकाओं में पत्रिकाओं में प्रकाशन के लिए भेजा और वो चित्र थे विशाल भारत, सरस्वती, चांद, माधुरी के अलावा गुजराती, बंगला व उर्दू पत्रिकाओं में भी इनके चित्र प्रकाशित हुए। विजयवर्गीय जी की रचनाओं के मुख्य विषय थे अभिज्ञान शकुंतलम, जिसको लिखा था कालिदास ने, मेघदूत, कुमार संभव, उमर खयाम, बिहारी सतसई इत्यादि। रामगोपाल विजयवर्गीय बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। इनकी हिंदी व ब्रज भाषा में तीन कविता संग्रह, कहानियों का संग्रह, एक संकलन तथा कला विषय पर लगभग दर्जनों पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं।
विजयवर्गीय जी की अभिसार निशा नामक कविता संग्रह पर राजस्थान अकादमी ने कविता पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया है और उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में उन्हें भारत सरकार ने पद्म पद्मश्री उपाधि से भी सम्मानित किया है। तो दोस्तों, इसी के साथ बंगाल शैली के चित्रकार और उनके प्रमुख चित्र ये चैप्टर खत्म होता है। दोस्तों, अभी तक हमने जाना बंगाल चित्र शैली कैसे आई, किसने शुरू किया, कब से शुरू किया, क्या प्रयास रहे उसको प्रभावशील बनाने में, क्या उसकी विशेषता रही, कौन से कलाकार प्रमुख रहे, अग्रणी रहे और बाकी कौन से कलाकार बंगाल चित्र शैली के थे और उन्होंने लगभग कौन से चित्र बनाए। और तुम्हारे सिलेबस में जितने भी बंगाल शैली के चित्र दिए गए थे उनके बारे में भी आपने पढ़ लिया। इसका मतलब ओवरऑल आपने बंगाल चित्र शैली को अभी तक देख लिया। अब आगे की वीडियो में बेटा हम लोग देखेंगे बंगाल चित्र शैली और बंगाल चित्र शैली के चित्रों का अध्ययन, जो कि दो चैप्टर हैं आपकी बुक में। इससे कौन-कौन से प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, किस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और उनका जवाब आपको कैसे देना होगा। तो सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बंगाल चित्र शैली पर अभी हम देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर एक से बंगाल चित्रशैली का उदय कब और कैसे हुआ? बंगाल चित्रशैली का उदय बीसवीं शताब्दी में आरंभ हुआ। इस समय राष्ट्रवादी आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों व विद्यार्थियों ने ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध न केवल आवाज बुलंद की, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को अलग करने लगे। अब उसके स्थान पर भारतीय कला की समृद्ध परंपरा एवं मूल्यों को फिर से सम्मान की दृष्टि से देखा जाने लगा। और दोस्तों, ये किस कारण हुआ? बंगाल चित्रशैली के उदय होने के कारण। संकट की इस घड़ी में कुछ ख्याति कलाकार सामने आए, जिसमें इस परंपरा के अग्रणी कलाकार रहे अवनींद्रनाथ टैगोर। उनके इस प्रयास में कलकत्ता के सरकारी कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर ई वी हवेल ने उनका सहयोग किया। दोस्तों, याद रहे, अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्रशैली का प्रणेता कलाकार भी कहा जाता है और ई वी हेवेल ने बंगाल चित्रशैली का उदय होने में प्रेरणा प्रदान की थी अवनींद्रनाथ टैगोर को। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित हैं, जिसमें से फर्स्ट नंबर पर आ जाती है वॉश पद्धति का प्रयोग। मार्क कर लेते हैं दोस्तों। तो वॉश पद्धति क्या होती है, मैंने पहले भी बताया है। तो ये जापानी कला है मुख्यतः, जो कि जितनी बार हम शीट पर कलर लेते हैं नया, उतनी बार उस शीट को हमें वॉश करना पड़ता है पानी से, और फिर जब वो सूख जाती है फिर दूसरा कलर उठाते हैं। तो यह बंगाल चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है।
और ये मूलतः जापान की कला है। बंगाल चित्र शैली में सबसे पहले वॉश चित्रण पद्धति का प्रयोग किया गया था। सेकंड जो हमारी विशेषता होगी बंगाल चित्र शैली की वो है रेखांकन। बंगाल शैली का रेखांकन भारतीय कला पर आधारित है, जैसा कि अजंता, एलोरा, राजस्थानी एवं मुगल कला में देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ की जो रेखाएं हैं वो हमारी पारंपरिक कलाओं से प्रभावित हैं। थर्ड पॉइंट है हमारा विषय। कौन से विषयों पर बंगाल चित्र शैली में चित्रांकन हुआ? तो आ, कलाकार ने अपने पसंद के विषयों पर चित्रांकन किया, परंतु उनकी जो शैली थी वो भारतीय रही। फोर्थ पर आ जाएगा अपना बंगाल चित्र शैली पर प्रभाव कौन सी कला का रहा? तो अजंता, राजस्थानी एवं मुगल कला का प्रभाव हमें बंगाल चित्र शैली पे देखने मिलता है। फिफ्थ है हमारा रंग। बंगाल चित्र शैली में जल रंगों का प्रयोग किया गया है। यहाँ तक कि जो वॉश चित्रण पद्धति है उसमें भी रंगांकन के लिए जल रंग ही प्रयोग में लाए गए हैं। तो यहाँ पर बंगाल चित्र शैली की पांच विशेषताओं के बारे में हमने बात की है। क्वेश्चन नंबर तीन पर आ जाते हैं, बंगाल चित्र शैली के अग्रणी चित्रकार कौन से थे? तो बंगाल चित्र शैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं तो प्रणेता ही रहे हैं सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर और फिर नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी। दोस्तों देवी प्रसाद राय चौधरी मूर्तिकार हैं। ए आर चुगताई जिनका पूरा नाम है अब्दुल रहमान चुगताई और के वेंकटप्पा, ये बंगाल शैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, बंगाल कला शैली के विकास में अवनींद्रनाथ टैगोर की भूमिका पर प्रकाश डालिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्र शैली का प्रणेता कहा जाता है अथवा पिता भी कहा जाता है। प्रणेता पिता एक ही बात होती है दोस्तों। तो बंगाल चित्रशैली का आरंभ इन्होंने किया था बीसवीं शताब्दी में और डॉक्टर ई वी हवेल की प्रेरणा से किया था। और उस दौरान भारत में राष्ट्रवादी कला आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों, भारतीय कला को हीन दृष्टि से देखा जा रहा था। इसका प्रमुख कारण भारत पर ब्रिटिश कंपनी का प्रभुत्व था। ऐसे में अवनींद्रनाथ टैगोर एवं उनके साथी कलाकार वही सब जो हमने अभी ऊपर पढ़े हैं। कलाकारों ने न केवल ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध आवाज को बुलंद किया, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को रोकने लगे। इस समय doctor E V Havell Calcutta, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये वन वर्डेड क्वेश्चन में आ सकता है। तो doctor E V Havell Calcutta कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर थे। उन्होंने इस सब में अवनींद्रनाथ टैगोर व साथी कलाकारों को संपूर्ण सहयोग प्रदान किया था। बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता वॉश चित्रण पद्धति से भी भारतीय कलाकारों का परिचय अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही कराया था। बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनी, ये एक क्वेश्चन भी वन वर्डेड आ सकता है या ऑब्जेक्टिव टाइप आ सकता है, तो याद कर लें आप इसे कि बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1919 ईस्वी में शांति निकेतन में, शांति निकेतन एक विद्यालय था जिसके अंदर कला भवन की स्थापना की थी और विद्यार्थियों को भारतीय कला की शिक्षा देने एवं प्रचार प्रसार करने का कार्य आरंभ किया था। दोस्तों इसी के साथ आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। प्रोफेसर ई वी हवेल का भारतीय आधुनिक कला के विकास में क्या योगदान रहा? तो भारतीय आधुनिक कला के विकास में प्रोफेसर ई वी हवेल का प्रमुख स्थान है। इन्होंने ही अवनींद्रनाथ टैगोर को भारतीय कला को प्रोत्साहन देने एवं कला को आगे बढ़ाने की प्रेरणा दी थी। इन्होंने ब्रिटिश कला अकादमी एवं कंपनी शैली के बहिष्कार के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर को प्रेरित किया था एवं भारतीय कला की मौलिकताओं पर आधारित कला का निर्माण करने की प्रेरणा भी ई वी हवेल ने ही दी थी, जिसके परिणामस्वरूप बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बंगाल चित्र शैली का जन्म हुआ, जो कि भारतीय कला एवं विषयों की मौलिकताओं से परिपूर्ण है। दोस्तों, यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने किन वेदनाओं को प्रकट किया? तो यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने एक थके हारे व भूखे प्यासे ऊंट की मनोदशा व कष्टों को उसकी आधी खुली आंखों से तथा निढाल पड़े हुए शरीर से दिखाया है। किसमें? यात्रा के अंत चित्र में। ऊंट की पीठ पर लदा हुआ भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण व जुल्मों का प्रतीक दिखाया है गया है, मतलब चित्रकार ने दिखाया है। क्वेश्चन नंबर दो है, शिव और सती नामक चित्र के कलाकार कौन है? तो ये तो बहुत छोटा सा प्रश्न का आंसर है, नंदलाल बोस। क्वेश्चन नंबर तीन, बंगाल शैली के चित्र शिव और सती के बारे में विवरण दीजिए। तो चित्र का नाम है शिव और सती, चित्रकार नंदलाल बोस। आधुनिक काल का ये चित्र माना जाएगा। इसकी शैली है बंगाल शैली। उन्नीस सौ सैंतालीस में ये चित्र बना है और आज की डेट में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है। इस चित्र में कलाकार ने भगवान शिव और माता सती से संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया है। पौराणिक घटना मतलब जो हमारे ग्रंथों में लिखी गई होती है उसको हम पौराणिक बोलते हैं। शिव को बैठी हुई मुद्रा में उन्होंने दिखाया है और सती का मुरझाए हुआ चेहरा असहाय भाव से निहारते हुए यहाँ पर शिव को चित्रित किया है चित्रकार ने। अपने बाएं हाथ से भगवान शिव ने सती के शरीर को सहारा दिया हुआ है और सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई हैं।
उन्होंने गले, कान, बाजू व कलाई पर आभूषण पहने हुए हैं। हल्के लाल रंग की साड़ी है माता सती की। शिवजी ने सिर के पीछे एक हल्के पीले रंग का आभा मंडल दिखाया गया है। उनका जो मस्तक है वो सफ़ेद रंग से उजला दिखाया गया है। उनके जो बाल हैं कुछ जूड़े की तरह बंधे हुए हैं तथा कुछ उनके दोनों कंधों पर बिखरे हुए दिखाए गए हैं। शिव ने अपने गले में हार और सांप को धारण किया हुआ है। उनका धड़ थोड़ा सा भारीपन लिए हुए है। धड़ मतलब शरीर का ऊपरी हिस्सा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। चित्र शिव व सती की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। इस तरह से किसी भी चित्र की विशेषता आपसे पूछ सकते हैं तो आप उसके अंदर लगभग कुछ कुछ इन्हीं पॉइंट्स को डाल सकते हैं, चाहे चित्र आपका कोई भी हो। ऐसा नहीं है अगर टेम्परा पद्धति में बना है तो आप टेम्परा पद्धति बोलोगे, लेकिन क्योंकि शिव और सती चित्र वॉश पद्धति में बना है तो हम इसकी विशेषता बताएंगे। सबसे पहली वॉश पद्धति। नंदलाल बोस ने चित्र शिव व सती को वॉश पद्धति में बनाया है और कुछ कुछ टेम्परा पद्धति का भी टच उन्होंने यहाँ पर दिया है और यही बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता है। दूसरी विशेषता है रहस्यमयी वातावरण। तो कलाकार ने वॉश पद्धति के साथ साथ धूमिल रंग यानी कि पीला, भूरा और बैंगनी रंगों का प्रयोग करके चित्र को रहस्यमयी वातावरण प्रदान किया है, वेदनापूर्ण दिखाया है। तीसरा हो जाएगा आपका विषय। तो नंदलाल बोस ने ये चित्र पौराणिक विषय पर बनाया है, ये आपको आप ऊपर क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं। चौथी विशेषता है लयात्मक रेखांकन। तो कलाकार ने अजंता व मुगल के समान यहाँ पर कोमल व लयात्मक रेखाओं का प्रयोग अपने इस चित्र में किया है। आ जाता है पांचवा पॉइंट, रंग। तो जल रंग का वॉश व टेम्परा पद्धति में कलाकार ने यहाँ पर प्रयोग किया है और अपने चित्र को विशिष्टता प्रदान की है। क्वेश्चन नंबर पाँच, शिव और सती नामक चित्र के रंग संयोजन का वर्णन कीजिए। तो रंग संयोजन हो जाता है कागज पर पीला, भूरा, बैंगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं के प्रयोग से निर्मित यह एक नाटकीय चित्र कलाकार ने प्रस्तुत किया है। चित्र के पृष्ठभाग में भूरे व पीले रंगों की विभिन्न हल्की व गहरी आभाओं का प्रयोग भी कलाकार ने किया है, जो कि बैंगनी, भूरे तथा सफेद रंग की आभाओं के साथ घुमावदार धरातल पर एकाकार होती दिखाई पड़ रही हैं।
चित्र का जो अग्रभाग है यानी कि आगे वाला भाग है, पृष्ठ भाग मतलब पीछे वाला भाग, और जो आगे वाला भाग है उसमें उसने बैंगनी, भूरे व सफ़ेद रंगों का मिश्रण से चित्र बनाया है और कहीं ना कहीं अस्पष्टता या धूमिलता चित्र में लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शिव और सती नामक चित्रों के संयोजन व्यवस्था पर टिप्पणी करो या वर्णन करो। तो ये आ जाएगा। ये देखिए जिस तरह से ये शिव और सती पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन हो सकता है, यात्रा का अंत भी हो सकता है, धूमिल राधिका हो सकता है, या फिर जो आपका राम गोपाल विजयवर्गीय का चित्र है, मेघ बना रखे हैं उन्होंने उसमें, उसकी डिटेलिंग आएगी अभी। तो कोई भी चित्र आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शिव और सती नामक चित्र की संयोजन व्यवस्था पर वर्णन कीजिए। तो शिव और सती नामक चित्र में मुख्य आकृति शिव और सती की है, जिसको धरातल के बाईं ओर किंचित ऊंची क्षितिज रेखा, क्षितिज रेखा दोस्तों होती है मतलब जमीन, धरती जहां पर खड़ा हुआ जाता है, बैठा जाता है या चीजों का निर्माण किया जाता है, उसको क्षितिज रेखा बोलते हैं। जैसे कि मुगल लघु चित्र शैली में क्षितिज रेखा थोड़ी सी ऊंची होती थी, लेकिन जो हमारे भारतीय कला रही है जैसे राजस्थानी या पहाड़ी, उसके अंदर क्षितिज रेखा हमारी नीचे रही है और सबसे ज़्यादा क्षितिज रेखा नीचे रही है हमारी पहाड़ी कला में। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ कुछ मुगल कला जैसा क्षितिज रेखा को थोड़ा ऊपर कलाकार ने दिखाया है। तो दोस्तों क्षितिज रेखा के बाद आ जाते हैं कि धरातल के बीच में यहाँ पे इन आकृतियों को बना गया, बनाया गया है। कलाकार ने चित्र में हर तरह के संयोजन के सिद्धांत का प्रयोग किया है, चाहे वो रेखा हो, रंग हो अथवा रूप हो। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, राधिका चित्र पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो राधिका चित्र कागज पर जल रंग से 1940 ईस्वी में चित्रकार अब्दुल रहमान चुगताई ने बनवाया था और ये टेम्परा और वॉश पद्धति में बना हुआ है। ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है आज की डेट में, आप वहां पर जाकर के देख सकते हैं इस चित्र को। और इसके अंदर प्रेमातुर राधिका के मनोभावों को कलात्मक रूप से चित्रकार ने प्रस्तुत किया है। क्योंकि यहाँ पर ये संक्षिप्त नोट था तो हमने इस चित्र की डिटेलिंग नहीं की है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर, मेघदूत चित्र में कलाकार ने क्या प्रदर्शित किया है? इस चित्र के रचनात्मक सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल सॉरी हाँ तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल विजयवर्गीय ने नीले आकाश में विशेष लयात्मकता के साथ उड़ते सफ़ेद कपासी बादलों पर सवार प्रेमातुर यक्ष व यक्षिणी को वास्तविक रंग संयोजन से दिखाया है। यानी कि दो आकृति हैं, यक्ष और यक्षिणी। यक्ष मतलब पुरुष और यक्षिणी मतलब महिला। यक्ष के घुंघराले बाल हैं, कानों में मोतियों के कुंडल हैं, गले में मोतियों का हार है, बेहतरीन शारीरिक संरचना है, मुख पर मुस्कान है, हाथों और उंगलियों में कोमलता का एहसास, दाहिने हाथ में कमल पुष्प लिए हुए हरे रंग की विभिन्न आभाओं से अलंकृत वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं और इन सबको बहुत ही ज़्यादा बारीक रेखाओं से हमारे कलाकार ने दिखाया है। बात कर लेते हैं यक्षिणी की। तो यक्षिणी को यक्ष के पीछे यानी कि पीठ से सटकर बैठे हुए दिखाया है। उसका दाहिना हाथ यक्ष के वक्ष पर इस तरह से रखा हुआ दिखाया है मानो दो प्रेमी आलिंगन बद्ध हों। यक्षिणी के बाल सफ़ेद फूलों वाले जूड़े से बंधे हुए दिखाए गए हैं। उनके गले में मोतियों की माला, गुलाबी रंग के वस्त्र जिससे उन्होंने अपने वक्ष स्थल को ढका हुआ है, कमर के नीचे पीला आभायुक्त वस्त्र पहना हुआ है जिस पर सिलवटें दिखाई गई हैं, पैरों में पायल है, हाथों में बाजूबंद है और इसके साथ आंखों में प्रेम और होठों पर प्रसन्नता के भाव हैं।
दोस्तों ये थी पूरी वीडियो बंगाल चित्र शैली पर, जिसके अंदर आपने उसको बहुत अच्छे से समझा और सभी उसके Question आंसर्स को भी यहाँ पर हमने देख लिया जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको बंगाल चित्र शैली समझ आई होगी, सभी क्वेश्चंस आपके लगभग कवर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको इस टॉपिक से कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ समझ नहीं आया है, कोई टॉपिक रह गया है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बच्चे वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।